Hello friends, welcome to government job information. तो फ्रेंड्स, न्यू NOTIFICATION आउट हुआ बिहार की तरफ से। तो चलिए इसके बाद हम लोग डिटेल्स जानते हैं। और डिटेल्स जानने से पहले अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आए देन इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, बिकॉज मैं डेली आपके लिए गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड NOTIFICATION लाते रहता हूँ। तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए इसके अबाउट हम लोग डिटेल्स जानते हैं। तो ये बीपीएससी की तरफ से फॉर्म निकला हुआ है, ये स्टेट लेवल का सिविल सर्विसेज होता है। ओके, तो चलिए इसका अबाउट देखते हैं डिटेल्स में। तो देखिए इसमें टोटल वैकेंसी 555 है। ओके, 555, जिसमें कि जिसमें कि फीमेल के लिए 174 वैकेंसी है। ओके, 174, लड़कियों के लिए 174 वैकेंसी है। तो इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर जो है वो प्रीलिम्स देना पड़ता है, मेंस देना पड़ता है एंड इंटरव्यू देना पड़ेगा। ओके, इसके थ्रू आप लोग का सिलेक्शन होता है। तो एज लिमिट देखिए 22 से लेकर के 42 के बीच में होना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। ओके, तो अभी हम लोग प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू के बारे में और भी डिटेल हम लोग जानेंगे। तो देखिए इवेंट्स देखते हैं हम लोग। इवेंट्स डेट, NOTIFICATION रिलीज चौबीस सितंबर, चौबीस सितंबर 2021 को यह रिलीज हुआ है। ओके, तो देखिए 30 सितंबर से आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और 5 नवंबर तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ओके, आप लोग को ज़्यादा टाइम नहीं दिया गया है इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए, सो आप इस फॉर्म को जल्द से जल्द फिलअप करें। ओके, तो देखिए एडमिट कार्ड आप लोग को नवंबर में ही मिल जाएगा। ओके, एंड प्रीलिम्स के एग्ज़ाम आप लोग का 12 दिसंबर में ले लिया जाएगा एंड मेंस का एग्ज़ाम आप लोग का प्रीलिम्स जैसे ही क्लियर हो जाएगा, आफ्टर दैट आप लोग का मेंस का डेट आ जाएगा। ओके, तो चलिए अभी हम लोग पोस्ट वैकेंसी डिटेल्स देखते हैं कि कौन से पोस्ट के लिए कितने वैकेंसीज है। तो देखिए बिहार एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के लिए 88 वैकेंसी है। Okay, and state tax assistant commissioner के लिए 21 वैकेंसी है total. Okay, and inferior electrical officer के लिए टोटल वैकेंसी 4 है। Okay, and Bihar education service के लिए टोटल वैकेंसी 12 है। And planning authority, district planning authority के लिए टोटल वैकेंसी 2 है। ओके, 2 पोस्ट है। एंड लेबर सुपरिंटेंडेंट के लिए टोटल पोस्ट 2 है। And district audit authority and cooperation committees and equivalents के लिए पोस्ट 5 है। And assistant director social security के लिए 12 पोस्ट है total. And assistant director child protection service के लिए 4 पोस्ट है total. And assistant planning officer assistant director के लिए टोटल पोस्ट 52 है, right. And rural development authority के लिए 133 पोस्ट है, 133। एंड म्यूनसिपल एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी के लिए 110 पोस्ट है टोटल। एंड रेवेन्यू ऑफिसर के लिए 36 पोस्ट है total. And revenue officer and equivalent के लिए टोटल पोस्ट 36 है। ओके, एंड सप्लाई इंस्पेक्टर के लिए टोटल पोस्ट 4 है। एंड ब्लॉक पंचायत राज ऑफिस के लिए टोटल पोस्ट 18 है। एंड अदर पोस्ट बावन है। ओके, तो टोटल मिला के पाँच सौ पचपन पोस्ट है। तो हम लोग एलिजिबिलिटी देखते हैं कि इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबिलिटी एलिजिबिलिटी क्या होना चाहिए। तो देखिए, अगर आप ग्रेजुएशन पास है, ओके, आपके पास डिग्री का डिग्री है, ओके, ग्रेजुएशन है with any stream, with any stream, okay, graduation अगर आप कंप्लीट है आपका विथ एनी स्ट्रीम, चाहे आप टेक्नोलॉजी किए हो या फिर आर्ट्स बैकग्राउंड से किए हैं या फिर साइंस बैकग्राउंड से किए हैं या फिर कॉमर्स बैकग्राउंड से किए हैं, ये मैटर नहीं करता, बस आपका ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट होना चाहिए। ओके, देन आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है। ओके, तो एज लिमिट देखिए, एज लिमिट तो मैंने आपको बता दिया कि कितना होना चाहिए, बाईस से लेकर के बयालीस के बीच में होना चाहिए। तो देखिए पोस्ट वाइज भी यहाँ पर डिपेंड करता है, पोस्ट वाइज भी यहाँ पर डिपेंड करता है। इतने सारे पोस्ट हैं, इनके लिए एज लिमिट बाईस से सैंतीस के बीच में होना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं जनरल के लिए। Okay, and S C S T के लिए बयालीस साल तक दिया गया है। And deputy superintendent of police, okay, जिसको डी एस पी बोला जाता है, उनके लिए एज लिमिट बीस साल अगर आपका है, देन बीस साल से आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बीस से लेकर के बयालीस के बीच में अगर आप S T S C candidate में आते हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ओके, अगर आप जनरल में भी आते हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, बट कंडीशन आपका बीस से सैंतीस साल के बीच में एज होना चाहिए। ओके, तो देखिए सिमिलरली फिर इतने सारे पोस्ट हैं, ये सब के लिए इक्कीस साल आपका इनिशियल एज होना चाहिए। ओके, एंड एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा, एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा पीपल्स विथ डिसेबिलिटी को टेन ईयर्स का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। And government employee more than three year services के लिए फाइव ईयर का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। एंड एक serviceman whose age in out not more than five year, उन लोग को three year plus period of service दिया जाएगा। ओके, तो फिजिकल क्राइटेरिया देखते हैं कि फिजिकल क्राइटेरिया क्या होना चाहिए। तो देखिए मेल कैंडिडेट्स के लिए, ओके, ओबीसी मेल के लिए तो हाइट देखिए कितना होना चाहिए, पाँच फीट पाँच इंच होना चाहिए। ओके, एंड बत्तीस इंच का चेस्ट होना चाहिए। ओके, एंड देखिए unreserved female OBC and female के लिए पाँच फीट दो इंच का हाइट होना चाहिए। एंड इसमें चेस्ट का किसी भी तरह का रिक्वायरमेंट नहीं किया गया है फीमेल के लिए। ओके, चाहे आप जनरल हो, एससी हो, एसटी हो, किसी भी कैटेगरी में आप आते हो, देन इसमें चेस्ट का रिक्वायरमेंट नहीं किया गया है। एंड एससी और एसटी कैंडिडेट्स को, वो मेल हो, अगर मेल कैंडिडेट्स हैं एससी और एसटी में आते हैं तो उनके लिए हाइट पाँच फीट दो इंच है, देन आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और चेस्ट कंडीशन यहाँ पर इकतीस इंचेस होना चाहिए। ओके, तो सिलेक्शन प्रोसीजर हम लोग डिटेल्स में जानते हैं। ओके, तो देखिए फर्स्ट में आप लोग का प्रीलिम्स होगा। ओके, प्रीली प्रीलिम्स का एग्जाम होगा, सेकंड में आप लोग का मेंस का एग्जाम होगा एंड पर्सनल इंटरव्यू होगा। तो चलिए हम लोग प्रीलिम्स और पर्सनल इंटरव्यू के बारे में हम लोग डिटेल में जानते हैं। तो देखिए जनरल स्टडीज़ प्रीलियम का एग्ज़ाम आप लोग का 150 मार्क्स का होगा। ओके, वो ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा। ओके, एंड आप लोग को दो घंटा का टाइम दिया जाएगा। ओके, दो घंटा का टाइम दिया जाएगा एंड टोटल क्वेश्चन डेढ़ सौ रहेंगे और टोटल मार्क्स डेढ़ सौ रहेंगे। ओके, यानी कि प्रत्येक क्वेश्चन का एक नंबर आप लोग को दिया जाएगा। तो मैं ओके एंड मेंस के बारे में हम लोग जानते हैं। तो देखिए मेंस में चार पेपर होगा आप लोग का। ओके, एक जनरल हिंदी होगा, ओके एंड जनरल इंग्लिश होगा। अगर आप इंग्लिश लेना चाहते हैं देन इंग्लिश भी ले सकते हैं। ओके, ये कंपलसरी पेपर है, आपको देना ही होगा। ओके, एंड जिसके लिए जिसके लिए मार्क्स आपको सौ मार्क्स मिलेगा। ओके, और आप लोग को टाइम दिया जाएगा तीन घंटा का इस पेपर के लिए। एंड जनरल स्टडीज आता है तो ये भी कंपलसरी है, इसके लिए आप लोग को तीन सौ मार्क्स दिया जाएगा। ओके, इस पेपर के लिए जनरल स्टडी वन के लिए, एंड जिसमें कि आप लोग को तीन घंटा का टाइम दिया जाएगा। Okay, and general study two के में आप लोग को तीन सौ तीन सौ का मार्क्स दिया जाएगा इस पेपर में, एंड इसमें भी तीन घंटा का टाइम दिया जाएगा। ओके, एंड फोर्थ में आता है आप लोग का ऑप्शनल पेपर। आप खुद से भी ऑप्शनल पेपर आप खुद से सेलेक्ट कर सकते हैं, आपका जो जिस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है। ओके, तो चलिए अभी हम लोग देखते हैं डिटेल्स में। तो देखिए प्रीलियम प्रीलिम्स का सिलेबस हम लोग देखते हैं। तो प्रीलिम्स में देखिए प्रीलिम्स में देखिए आप लोग को जनरल साइंस से क्वेश्चन पूछा जाएगा। ओके, एंड ये सारे टॉपिक्स आप लोग देख लीजिए। ओके, एंड करंट अफेयर्स से आप लोग को क्वेश्चन पूछा जाएगा, नेशनल एंड इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस से, and history of India and Bihar से पूछा जाएगा। ओके, प्रीलियम का प्रीलिम्स का ये सिलेबस है, तो आप लोग इसको वीडियो को पॉज करके नोट नोट कर लीजिए या फिर आप स्क्रीन शॉट भी ले सकते हैं। ओके, तो देखिए आप लोग को general geography and geographical division of the Bihar के बारे में आप लोग को पूछा जाएगा, एंड मेजर सिस्टम आप लोग का रहेगा ये रिवर से। ओके, एंड देखिए इंडियन पॉलिटिक्स आप लोग को क्वेश्चन पूछा जाएगा। Okay, and Indian economy and economy of Bihar के बारे में आप लोग को पूछा जाएगा, and Indian movement and contribution of Bihar in it. Okay, तो बिहार का मूवमेंट पूछा जाए, इंडिया का मूवमेंट पूछा जाएगा और कंट्रीब्यूशन इंडिया के प्रति बिहार बिहार में क्या कंट्रीब्यूशन रहता रहा है इसके अबाउट आप लोग को पूछा जाएगा। ओके, तो देखिए और इसमें Indian political system, Panchayat Raj, community development planning in India and Bihar. Okay, तो अब मेंस पेपर में आते हैं। तो मेंस में देखिए आप लोग को मेंस में आप लोग का चार पेपर रहेगा। तो चार पेपर में आप लोग का एक फर्स्ट में हिंदी रहेगा, ठीक है, जो कि सौ मार्क्स का रहेगा और आप लोग को तीन घंटा का टाइम दिया जाएगा। ओके, फिर मैंने आप लोग को ये पोर्शन बता दिया है पहले ही। ओके, तो चलिए देखिए देखते हैं मेंस का एग्ज़ाम का स्कीम देखते हैं। तो देखिए the question of the general studies are available in Hindi and English both. तो देखिए जनरल स्टडीज़ का क्वेश्चन आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल रहेगा। Okay, and the score will be arrived at the considering the total of 900 marks. Okay, 900 marks का रहेगा। Okay, in G F one and G F two and optional आप लोग का G F one and G F two and G optional मिला के आप लोग को 900 मार्क्स का रहेगा। ओके, और वो जो हिंदी वाला है वो आपका कंपलसरी है, राइट, उसमें वो इंक्लूड नहीं किया जाएगा। ओके, वो सब उसका मार्क्स इंक्लूड नहीं किया जाएगा। एंड देखिए the candidate who are placed suitably in the merit list and call called for interview. तो जैसे ही आप मेंस क्लियर कर लेते हैं तो उसके बाद आप लोग को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। ओके, एंड यहाँ पर प्लस पॉइंट ये है कि there is no negative marking in descriptive question paper. तो आप लोग का इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा डिस्क्रिप्टिव पेपर क्वेश्चन में। ओके, तो चलिए देखते हैं हम लोग जनरल हिंदी में किस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो देखिए आप लोग को एसे पूछा जाएगा तीस मार्क्स का। ओके, एंड ग्रामर पूछा जाएगा तीस मार्क्स का, एंड सिंटैक्स पूछा जाएगा पच्चीस मार्क्स का। ओके, एंड समराइजेशन पूछा जाएगा पंद्रह मार्क्स का। ओके, ये क्वालिफाइंग नेचर होगा, राइट। एंड देखिए जीएस पेपर देखते हैं हम लोग। तो जीएस वन में आप लोग को क्वेश्चन किस टाइप का पूछा जाएगा, जीएस स्टडी, ओके, ऑप्शनल का पोर्शन में। ओके, तो आप लोग को इंडियन कल्चर से पूछा जाएगा। Okay, and modern modern history of India and contemporary evident events of the national and international importance, static analysis and diagram and graphs. Okay, अब आते हैं हम लोग जी एफ टू में। तो जी एफ टू में आप लोग को देखिए क्या क्या से क्वेश्चन पूछा जाएगा। India and Bihar polity, India और बिहार के पॉलिटिक्स के अबाउट आप लोग को पूछा जाएगा। एंड इंडिया एंड बिहार के अबाउट इकोनॉमिक्स को पूछा जाएगा। इंडिया एंड बिहार के जियोग्राफी के अबाउट पूछा जाएगा। Okay, and role of role and impact of science and technology in the development India and Bihar. तो आप लोग को बिहार और इंडिया के साइंस के इम्पैक्ट को पूछा जाएगा। ओके, तो देखिए syllabus of G F one, G F one आप लोग इसको नोट कर सकते हैं, आप इसको स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। ओके, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। जी एफ टू में देखिए ये सारे डिटेल्ड में सिलेबस है, इसको स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए। ओके, अब देखिए जैसे ही आप G F one G F two clear कर लेते हैं मेंस का, वैसे ही आता है आप लोग का ऑप्शनल पेपर। ओके, तो ऑप्शनल में देखिए तीन सौ मार्क्स का ये ऑप्शनल रहता है, ठीक है। तो इसमें देखिए आप लोग का आप खुद का एक इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट ले सकते हैं। ओके, जैसे कि इंग्लिश आपका स्ट्रॉन्ग है देन इंग्लिश ले, ले सकते हैं। ओके, उर्दू आपका स्ट्रॉन्ग है देन उर्दू ले सकते हैं, हिंदी स्ट्रॉन्ग है देन हिंदी ले सकते हैं। ओके, एंड पार्सियन स्ट्रॉन्ग है देन ये ले सकते हैं, एंड अरबिक अगर आपका स्ट्रॉन्ग है तो ये ले सकते हैं, पाली लैंग्वेज ले सकते हैं, मैथी ले सकते हैं, बांग्ला लैंग्वेज ले सकते हैं। Okay, and Bangla, Sanskrit, chemistry, अगर आपका केमिस्ट्री स्ट्रॉन्ग है देन केमिस्ट्री आप ऑप्शनल में ले सकते हैं, या फिर सोशोलॉजी ले सकते हैं, फिजिक्स ले सकते हैं, एग्रीकल्चर ले सकते हैं, स्टेटिक्स ले सकते हैं, बोटनी ले सकते हैं, जूलॉजी ले सकते हैं, फिलोसॉफी ले सकते हैं। Okay, and political science and international relation, psychology ले सकते हैं, public administration, labour and social welfare, management, mathematics. और बिहार के लिए, बिहार के लिए अधिकतर तो मैथमेटिक्स ही लिया जाता है, बट कई ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिनका सबका अलग-अलग इंटरेस्ट रहता है, तो अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग ही ऑप्शनल लें। ओके, ऐसा मत कीजिएगा कि बिहार का अधिकतर फेमस है कि मैथमेटिक्स में उन लोग का माइंड अच्छा स्टेबल रहता है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप लोग जॉब में मैथमेटिक्स ले लें। ओके, तो आपका जो सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है वही लें तो आपके लिए बेटर रहेगा। ओके, तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग है, जियोग्राफी है एंड जियोलॉजी है, हिस्ट्री है, लॉ है एंड सिविल इंजीनियरिंग है, इकोनॉमिक्स है and commerce and accountancy, electrical engineering, animal husbandry, okay, and anthropology. Okay, तो जैसे कि आप ये सब लेके एंड एग्ज़ाम दे देते हैं ऑप्शनल का, ठीक है, एंड मेंस आपका क्लियर हो जाता है। उसके बाद आपका आता है इंटरव्यू टेस्ट। ओके, बीपीएससी का एक इंटरव्यू टेस्ट आता है। ओके, तो आपका जैसे कि इंटरव्यू अगर क्लियर हो जाएगा, जिसको पर्सनालिटी टेस्ट भी कहा जाता है, तो ये अगर आपका क्लियर हो जाता है, उसके बाद आप लोग का डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है, उसके बाद आप लोग का फाइनल मेरिट लिस्ट आता है जिसमें कि आप लोग का नाम रहता है। ओके, एंड जैसे ही final list, final merit list आएगा, उसके बाद आप लोग का ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगा। ओके, ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगा, ज्वाइनिंग लेटर आ जाएगा। आप ट्रेनिंग में जाके ट्रेनिंग करने के बाद आप ज्वाइन कर सकते हैं अपना सर्विस। ओके, एंड अगर आपको इस वीडियो से हेल्पफुल लगा हो देन इस वीडियो को, इस वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्सों में। ओके, एंड लाइक कर दें और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। और एक चीज़, अगर आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए इंटरेस्टेड है देन इसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ओके, और किसी भी तरह का डाउट रहता है देन आप डेफिनेटली कमेंट कर सकते हैं। ओके, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।